Welcome to my channel friends. हम अभी आ चुके हैं Nasik के godavari ghat पे। आपको अभी ये जो पानी दिख रहा है वो अरुणा, वरुणा और godavari नदी का त्रिवेणी संगम है। यहाँ पे अरुणा और वरुणा गुप्त रीत से बहती है और नीचे से आकर godavari में मिल जाती है। यह एक मंदिर है। इस यहाँ पे लोग दूर दूर से आते हैं और पूजा अर्चना करते हैं। जो आप मंदिर देख रहे हो यह ardhnareshwar मंदिर है। यहाँ पे शिव और पार्वती एक ही रूप में दर्शन देते हैं। कहा जाता है कि पूरे देश में एक यही मंदिर है जहाँ पे ardhnareshwar के रूप में शिव और पार्वती की पूजा होती है। यह एक मंदिर है। यहाँ पे कहा जाता है कि यहाँ पे आपको शिव के साथ नंदी नहीं मिलेंगे। यहाँ पे फ़ोटो पाड़ना और वीडियो बनाना अलाउ नहीं था, तो हम आपको यहाँ की वीडियो नहीं दिखा पाएंगे। हमने दर्शन कर लिए हैं और अपने नेक्स्ट पॉइंट की ओर यहाँ से अब रवाना होने वाले हैं। अभी हम जहाँ पे आए हैं यह पंचवटी है। कहते हैं कि जब राम भगवान और लक्ष्मण जी राक्षसों से लड़ने गए थे तब सीता मैया को राम जी ने यहाँ पे छुपा लिया था, इसलिए इस जगह को सीता देवी की गुफा भी कहते हैं। यहाँ पे उनका एग्जीबिशन है जो एक रुपये में आपको दिखाते हैं। ये वही जगह है जहाँ पे रावण ने सीता माता का हरण किया था। दोस्तों अभी आपको ये जो देखा जगह दिख रही है ये वही जगह है जहाँ लक्ष्मण ने शूर्पणखा की नाक काटी। इसलिए यहाँ पे एक छोटा सा अच्छा सा एग्जीबिशन बनाया गया है जहाँ पे ऐसा आपको पुतले के द्वारा बताया गया है कि कैसे लक्ष्मण ने शूर्पणखा की नाक काटी थी। और यहाँ पे एक लक्ष्मण जी का मंदिर भी है। उसके बाहर यहाँ पे अच्छा खासा कुछ फ़ोटोज़ वोटोज़ भी लगाई है एग्जीबिशन के लिए। और यहाँ पे एक छोटा सा शॉपिंग सेंटर भी है कि आप कुछ को कुछ खरीदना हो तो आप यहाँ पे खरीद सकते हैं। और दोस्तों ये देखिए एक गणेश जी की बहुत ही खूबसूरत सी मूर्ति बनाई गई है। दोस्तों अब हम जहाँ आ चुके हैं इस जगह को रामघाट कहते हैं। आपने सुना होगा कि Nasik में कुंभ मेला लगता है। हाँ, ये कुंभ मेला यहीं पे लगता है। दोस्तों आपको हमारी ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।